सबसे पहले हम जान लेते हैं synchronous motor कैसे वर करता है और इसकी बनावड कैसी होती है ठीक है the synchronous motor is a device which convert the electrical energy into mechanical energy and then into rotational force the synchronous motor is a always run to synchronous speed ठीक है तो synchronous motor जो होता है यह electrical energy को mechanical energy में convert करता है और इसकी speed जो होती है सेम रहती synchronous speed में रहती है हम कुछ synchronous motor के बारें जान लेती है यह एक machine जो की synchronous speed पे चलते हुई है mechanical power देती है जब एक DC generator को DC motor की तरह इस्तमाल करते है उसी परकार alternator को भी AC motor की तरह इस्तमाल करते है synchronous motor कहते है, synchronous motor, synchronous motor के stator पर 3 phase की binding की जाती है, जब motor को 3 phase की supply दी जाती है, तो उस समय, उसके अंदर synchronous speed में घुमने वाला magnetic flux बनता है, ठीक है, जिसको हम यह में बोलते हैं, जिसको हम यह में बोलते हैं, तो 3 phase induction motor, जो 3 phase induction motor है, उसकी चाल कैसे गयात करते हैं, उसके बारे हम कुछ जाल लेते हैं, यह बराबर 120 इन्टू यह बाई P, ठीक है, यह बराबर क्या होता है, इस stator में लगाई गई परेवर्ती यानि AC voltage की frequency, जिसे हम यह से परदर्शित करते ह हैं, और P, motor की polar की संख्या, जिसे हम P से परदर्शित करते हैं, और यहन क्या है, यह rotor की चाल, यानि चक्कर की प्रती minute की परदर्शित करता है, अब हम जान लेते हैं, इसकी बनावट कैसी होती है, ठीक है, 3 phase motor की बनावट एक alternator की शमान होती है, जिस पर एक AC, जिस पर DC motor, generator वा motor दोनों का काम करती है, उसी परकार synchronous motor भी alternator तथा motor का कारे करती है, synchronous motor इस तरी speed पे चलने वाली motor होती है, इसकी speed पोल वा frequency निर्वर करती है, जो इसकी speed होती है, यह पोलो और frequency पे निर्वर करती है, ठीक है, इसके मुझ के भाग होती है, number 1, stator, number 2, rotor, number 3, primer, और number 4, exciter, stator क्या होता है, जो इस्तिद रहता है, और rotor जो rotate करता है, ठीक है, synchronous motor को start करने की विदिया, ठीक है, यह जो synchronous motor होता है, खुद यह swim start नहीं होता है, synchronous motor को start कैसे करते हैं, इसके बारे भी थोड़ा जान लेते हैं, synchronous motor, swim start नहीं होता है, इसको start करने के लिए 3 विदिया है, number 1, pony motor द्वारा नमबर दो DC मोटर द्वारा नमबर तिन सेल्फी स्टार्टिंग विदी ठीक है तो दोस्तों आज का वीडियो कैसे लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बता हैं मैं आगे फिर से एक नए वीडियो के साथ आओंगा जल्दी तब तक के लिए नमस्कार आप ऐसे ही अपन योगदाम देती रहें धन्यवत